जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों, यदि आप AOC tradesman 1793 पोस्टों में ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो आज हम आप लोगों के लिए एक बड़ी जानकारी लेकर आए हैं कि आपका एडमिट कार्ड आएगा या नहीं। ऐसा नहीं कि आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर दिए हैं तो आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। इस वीडियो में हम सारी जानकारी देंगे कि 10वीं में कितना प्रतिशत आपका नंबर होना चाहिए। जो जितने बच्चे ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, लगभग 10 से 11 लाख बच्चे यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, क्योंकि 10वीं पास और इसका जो फी था जो ऑनलाइन अप्लाई करने का वो भी 0 रुपया था। तो बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पर फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किए हैं। लगभग 10 से 11 लाख बच्चे यहाँ पर फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किए हैं। तो क्या 10 से 11 लाख बच्चों का यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी होगा? तो नहीं। सारी चीज़ें हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। फिजिकल में क्या क्या होगा, फिजिकल कब होगा, फिजिकल का जो इसमें आप लोगों का डाटा है वह चेंज है। रिटेन एग्जामिनेशन कब होगा, रिटेन एग्जामिनेशन में कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्या क्या होगा, सारी चीज़ें बताएंगे। और सबसे जो मेन क्वेश्चन है वह है कि हमारा एडमिट कार्ड आएगा या नहीं, क्योंकि हम आप लोगों को शुरू में भी बता दिए कि इसमें भर्ती में साफ साफ लिख दिया है नोटिस में कि हम इतने ही बच्चे को, चाहे 20 लाख बच्चे क्यों नहीं ऑनलाइन अप्लाई कर दे, लेकिन हम इतने ही बच्चे को शॉर्टलिस्टेड करेंगे फिजिकल के लिए। समझ गए, क्योंकि फर्स्ट प्रोसेस में आप लोगों का फिजिकल है, सेकंड प्रोसेस में आप लोगों का रिटन एग्जामिनेशन है। तो चलिए देखते हैं कितने बच्चों को AOC tradesman में, फायरमैन में और मेट में फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो चलिए चलते हैं नोटिस पे और बताते हैं सारी जानकारी। यदि आप लोग इसमें ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। जब भी एडमिट कार्ड आए तो फटाफट हम आप लोगों को बता दें, और फिजिकल कब होगा ये भी हम आप लोगों को इसी वीडियो में जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों,
तो देख सकते हैं दोस्तों, ये है आप लोगों का जो नोटिस आया था AOC tradesman और मेट और फायरमैन के लिए, जहां पर आप लोग पोस्टों की संख्या देख सकते हैं। यहां पर पोस्टों की संख्या है और इसके नीचे चलिए यहां पर सारी चीज़ें बता दी गई है। तो दोस्तों बड़ी जानकारी है, आप लोग इस चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। और यहाँ पर देखिए स्टेट वाइज वैकेंसी भी बता दी गई है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर eastern, western, northern, southern, southern west, central west, central east, सभी के लिए ट्रेड्समैन मेट और ट्रेड्समैन फायरमैन की जो भर्ती है वो अलग अलग बता दी गई है। अब नीचे चलते हैं और नीचे देखते हैं यहाँ पर सारी जानकारी दी गई है जो हम आप लोगों को इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले हम बात करते हैं एडमिट कार्ड के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर नोटिफिकेशन में लिख दिया गया है कि फिजिकल हो, स्किल टेस्ट हो, चाहे जो भी एग्जाम हो, आपका कॉल लेटर आपके जो टेस्ट है, जो आपने ईमेल आईडी दिया था, ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा और आप डाउनलोड कर सकते हो AOC के वेबसाइट से। समझ गए दोस्तों। अब बात करते हैं फिजिकल के, और फिजिकल के बाद हम आप लोगों को बताएंगे कि आप लोगों का 10वीं में कितना प्रतिशत नंबर होना चाहिए, तब आपका एडमिट कार्ड आएगा। और दोस्तों कितने स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, कितना गुना अभ्यर्थी को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, समझ गए। यहाँ पर देखिए ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद भी छटाई होगा, मतलब आपका फॉर्म सक्सेस है, मतलब एक्सेप्ट है, फिर भी आपको छांट दिया जाएगा। इसमें ऐसा सिस्टम है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया है जो स्टूडेंट यहाँ पर ट्रेड्समैन मेट में डाले हैं, समझ गए, उसका जो फर्स्ट स्टेज है यहाँ पर 1.5 किलोमीटर, देखिए यहाँ पर बता दिया गया है, मैं आप लोगों को थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर बता दिया गया है 1.6 किलोमीटर 6 मिनट में, और आप लोगों को कैरिंग वेट 50 kg, distance 200 metre 100 second में, मतलब 100 सेकेंड में 50 किलो लेकर आप लोगों को 200 मीटर जाना पड़ेगा, समझ गए। और इसके बाद देख लीजिए जो EWS candidate है उसके लिए भी यहाँ पर बता दिया गया है, जो ESM candidate है जो 40 साल के हैं उनको भी 1.5 किलोमीटर रन 7 मिनट 11 सेकेंड में ट्रेड्समैन मेट के लिए, समझ गए। अब यहाँ पर देखिए फॉर फीमेल कैंडिडेट के लिए, तो जो फीमेल कैंडिडेट ट्रेड्समैन मेट में डाले हैं वहाँ पर उनको देख लीजिए यहाँ पर बता दिया गया है फीमेल कैंडिडेट को 1.5 किलोमीटर रन 8 मिनट 26 सेकेंड में और 50 kg लेकर 200 मीटर 3 मिनट में जाना पड़ेगा, समझ गए दोस्तों। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर रिटेन एग्जामिनेशन होगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं जो स्टूडेंट फायरमैन AOC fireman में ऑनलाइन अप्लाई किए हैं। दोस्तों बड़ी जानकारी है, इसको जरा सा भी आप लोगों को मिस नहीं करना है, ध्यान से देखना है, नहीं तो आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और आप ढूंढते रह जाओगे मेरा एडमिट कार्ड नहीं आया। अब देखिए हाइट यहाँ पर विदाउट शू 165 सेंटीमीटर, समझ गए, मेल कैंडिडेट जो फायरमैन में ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, समझ गए। और यहाँ पर देखिए चेस्ट आप लोगों को लगेगा 81 से 5 सेंटीमीटर, 81.5 सेंटीमीटर, और फुलाव के साथ 85 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए, वेट 50 kg आपका होना चाहिए, समझ गए दोस्तों। अब बात करते हैं फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट, मतलब रनिंग का। तो जो फायरमैन स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पर 1.6 किलोमीटर रन कैंडिडेट, समझ गए, 6 मिनट में, समझ गए आप लोगों को 6 मिनट में, और फीमेल कैंडिडेट को 1.6 किलोमीटर रन 8 मिनट 26 सेकेंड में करना पड़ेगा, समझ गए दोस्तों। इसके बाद आप लोगों को जो स्टूडेंट फायरमैन के हैं उनको यहाँ पर देख लीजिए कैरिंग ए पर्सन 63.5 kg, 63 kg, 63 kilo 500 ग्राम लेकर 183 मीटर 96 सेकेंड में आप लोगों को चलना पड़ेगा, समझ गए। इसके बाद जो फायरमैन के स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पर 2.7 मीटर का wide distance landing both feet long jump होगा, मतलब लॉन्ग जंप आप लोगों को 2.7 मीटर रखा गया है। तो दोस्तों साथ साथ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाइएगा, समझ गए। इसके बाद यहाँ पर देखिए climbing 3 metre vertical rope using hand and feet, समझ गए दोस्तों। तो फिजिकल में आप लोगों को इतना सारा एंड्योरेंस टेस्ट होगा और इसके बाद आप लोगों को लिखित परीक्षा होगा। फर्स्ट फेज है एग्जाम सॉरी लिखित परीक्षा और सेकेंड फर्स्ट फेज में आप लोगों का फिजिकल है और सेकेंड फेज में आप लोगों का रिटेन एग्जामिनेशन है। समझ गए दोस्तों। तो रनिंग के बारे में आप लोगों को पता लग गया। अब बात करते हैं यहाँ पर लिखित परीक्षा के बारे में, और इसमें निगेटिव मार्क भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो देखिए जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग से आपको 50 क्वेश्चन, न्यूमेरिक एप्टीट्यूड से 25 क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश से 25 क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस से 50 क्वेश्चन, मतलब 150 क्वेश्चन आप लोगों को करने को मिलेगा 2 हर्ष और 20 मिनट टाइम एक्स्ट्रा मिलेगा जो हैंडीकेप हैं। समझ गए। यहाँ पर अब बात करते हैं निगेटिव मार्क की। तो दोस्तों 0.25 मतलब 0.25 ईच रॉन्ग आंसर से आपको काटा जाएगा। एग्जाम आपका ऑफलाइन होगा। सारी चीज़ें पता चल गया। अब बात करते हैं कि किसका एडमिट कार्ड आएगा और किसका नहीं आएगा। तो दोस्तों हम आप लोगों को जो जानकारी दे रहे हैं अभी तक कोई नहीं दिया होगा। देखिए यहाँ पर candidate are required to submit online application, take a print of application from enrolment future reference. अब देखिए यहाँ पर बताया गया है depending on the number application receive number candidate test will be restrict the system based short listing process based on the mark obtained the। यहाँ पर बताया गया है कि minimum education qualification post for the post of fireman और tradesman mate where physical endurance test, मतलब फिजिकल के लिए भी आपके मार्क, समझ गए, आपके मार्क के अनुसार आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर the written test, समझ गए, period by ratio written test number of application post will be consider, मतलब 75 गुना, समझ गए, 1793 को आप लोग 75 गुना कर दीजिए, इतना स्टूडेंट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। समझ गए दोस्तों। देखिए यहाँ पर साफ साफ बता दिया गया है कि हम 75 गुना अभ्यर्थी को शॉर्ट लिस्टेड करेंगे। देख लीजिए यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पर बता दिया गया है। देखिए यहाँ पर 75 गुना मतलब कि, और आप लोगों को बता दें जब आप ऑनलाइन अप्लाई कीजिएगा, समझ गए, और कर लिए हैं तो दोस्तों यदि आपका 10वीं में 50 से ऊपर, 50% से ऊपर नंबर है, समझ गए, तब आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड आने की संभावना है। यदि इससे 10 से 15 लाख के अंदर यदि ऑनलाइन अप्लाई हुआ होगा 10 से ऊपर, तो फिर आपका 65 से 75, समझ गए, 65 से 75 80 के बीच में आपका प्रतिशत होना चाहिए, तब यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड आने की संभावना है। 75 गुने अभ्यर्थी को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा फिजिकल के लिए। कई बार ऐसा होता है कि एग्जाम में शॉर्टलिस्टेड किया जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा सिस्टम है कि कंप्यूटर ऑलरेडी यहाँ पर आप लोगों को शॉर्ट लिस्टेड कर देगा। जिसका अच्छा नंबर रहेगा, अच्छा परसेंटेज रहेगा, उसको एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, जिसका कम रहेगा उसको नहीं आएगा। तो दोस्तों समझ गए, 65 से लेकर 75-80 के बीच में जिसका नंबर रहेगा, समझ गए प्रतिशत, उसी को यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। केवल 75 गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा फिजिकल करने के लिए। तो दोस्तों आप लोगों को सारी जानकारी पता चल गया होगा। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट करके ले लीजिए और इसको हिंदी करके देख लीजिए, सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। एडमिट कार्ड आपके मोबाइल नंबर और आपके ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा। किसी का फॉर्म रिजेक्ट नहीं हुआ, सबका एक्सेप्ट है, लेकिन हम 75 गुना अभ्यर्थी को ही लेंगे, ये यहाँ पर 12 नंबर में बता दिया है। समझ गए दोस्तों, तो घबराना नहीं है। यदि आप ऑनलाइन अप्लाई किए हैं तो इंतजार कीजिए। यदि कम अभ्यर्थी ऑनलाइन अप्लाई किया हो जाएगा तो 55 से लेकर 75 के बीच में ही कांटा रहने वाला है। यदि ज़्यादा अभ्यर्थी ऑनलाइन अप्लाई किया होगा तो फिर भाई 65 से लेकर 85 के बीच में भी कांटा जा सकता है। तो एडमिट कार्ड जैसे ही आएगा हम बता देंगे आप लोगों को। तब तक आपका यदि अच्छा है, यदि आप 65 से ऊपर है, 75-85 है, तो फिजिकल की तैयारी कीजिए भाई, आपका जो एडमिट कार्ड है वह जरूर आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।